Hello students, welcome to the session. I am Ishwar Das, a passionate biology lecturer. देखिए, अगर मैं ट्वेल्थ के genetics के LECTURE की बात करूं तो सबसे पहले तो आप सभी से माफी मांगना चाहूंगा कि मैं एक हफ्ते तक इस ट्वेल्थ क्लास की genetics सीरीज को कंटिन्यू नहीं कर पाया, लेकिन क्योंकि मैंने ये ये जो सीरीज है ये चला रखी है तो इसको कंप्लीट करेंगे, ज़रूर करेंगे, पक्का करेंगे, ठीक है। तो एक हफ्ते जो गैप लगा है उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। फिलहाल यहाँ पर मैं आपको फर्दर आगे पढ़ाने जा रहा हूँ, और अगर आप इस वीडियो को डायरेक्टली पहली बार देख रहे हैं तो मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि आप मेरे प्रीवियस लेक्चर्स, जहाँ पे मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट्स और बाकी के और भी लेक्चर्स मैंने पोस्ट करे हैं ट्वेल्थ की genetics वाले प्लेलिस्ट में, उसको आप जरूर से देखें, ठीक है जी। अब क्योंकि आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट्स आते हैं तो अब मैं इस चैप्टर में फर्दर आगे मूव कर सकता हूं, ठीक है। तो आगे मूव करते हैं। तो टॉपिक हमारा चला हुआ था मेंडल के लॉज ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है। और लास्ट टाइम मैंने incomplete dominance, concept of dominance, ये सब मैंने आपको बताया था। फिलहाल मैं आपको आगे पढ़ाने जा रहा हूं कि मेंडल ने जो प्लांट चूज किया उसके क्या क्या फीचर हैं, मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट किया उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो मेंडल का जो एक्सपेरिमेंट है उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हाँ जी, ये है मेंडल, इनको आप जानते होंगे, ठीक है। मेंडल जिनको फादर ऑफ genetics बोलते हैं। इनका जन्म हुआ 1822 में और दुनिया से चले गए 1884 में। ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। कुछ ऐसी बातें होंगी जो अब मेरे कंटिन्यूअस LECTURE में आपको प्रीवियस LECTURE से मैच मिलेंगी। प्रीवियस LECTURE आपको इसी चीज में फायदा देने वाले हैं कि आपका एक तरह से रिवीजन भी हो रहा है और आप कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से ग्रेस्प भी कर पाएंगे, ठीक है। तो मेंडल हैं जी, हाँ जी, इन्होंने अपना जो एक्सपेरिमेंट किया था वो 1856 में स्टार्ट किया और 1863 में इनका एक्सपेरिमेंट कंप्लीट हो चुका था, ठीक है। तो लगभग कितना टाइम लगा इनको एक्सपेरिमेंट करने में? सेवन ईयर्स लगे, और ये बात भी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है ना, सेवन ईयर्स लगे। कोई भी आपसे पूछे कि मेंडल का एक्सपेरिमेंट कितने साल तक चला या फिर कितने टाइम तक चला, तो आपको जवाब देना है सेवन ईयर्स तक चला है, ठीक है। अब मेंडल ने एक्सपेरिमेंट में किया क्या था, तो उन्होंने एक आर्टिफिशियल क्रॉस पॉलिनेशन किया। क्या किया? आर्टिफिशियल क्रॉस पॉलिनेशन के एक्सपेरिमेंट उन्होंने करे, जिन्होंने उन्होंने जिस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने यूज किया ट्रू ब्रीडिंग वेराइटीज किसी भी ट्रेट को लेकर के। अब देखिए मेंडल ने ट्रेट्स दिए थे, फॉर एग्जांपल मैं ट्रेट ले रहा हूं टॉल, ठीक है, और एक ट्रेट मैं ले रहा हूं ड्वार्फ।
अब ये किसी अलग प्लांट से है और ये किसी अलग प्लांट से है, ठीक है। जब मैं टॉल ले रहा हूं, मैं क्या मेंडल, मेंडल जब भी टॉल ले रहे हैं तो मेंडल ने जो टॉल प्लांट लिए हैं वो एकदम प्योर लिए हैं। प्योर बोल दीजिए या फिर ट्रू बोल दीजिए, ये बात मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि आप प्योर बोल दो, ठीक है, या फिर आप ट्रू बोल दो, ठीक है, या फिर आप होमोजाइगस बोल दो। आज मैं आपको जो छोटे छोटे बेसिक है इनकी डेफिनेशन क्या है होमोजाइगस की वो भी क्लियर कर दूंगा। हालांकि बेसिक कॉन्सेप्ट से मैं आपको बता चुका था कि अगर कोई होमोलोगस क्रोमोसोम है, ठीक है, और यहाँ पर अगर किसी पर्टिकुलर लोकस पर यहाँ पर कैपिटल टी मिल रहा है और इसके नॉन सिस्टर क्रोमेटिड पर भी कैपिटल टी ही मिल रहा है, तो इसको हम बोलेंगे होमोजाइगस। देखिए, इससे पहले कि आप इस वीडियो में फिर से आगे बढ़े, मैं फिर से आपको आगाह करना चाह रहा हूं कि आप बेसिक कॉन्सेप्ट्स वाली वीडियो को पढ़ लीजिए, उसको देख लीजिए, उससे नोट्स बना लीजिए, क्योंकि उसके बिना आपको ये समझ में नहीं आएगा कि ये नॉन सिस्टर क्या है, क्रोमोसोम क्या है, लोकस क्या है, ठीक है ना। ये सब मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट में बता दिया था। फिलहाल तो ट्रू ब्रीडिंग का मतलब है अगर यहाँ पे टॉल लिया है तो कैपिटल टी और कैपिटल टी लिया होगा, और ड्वार्फ लिया है तो स्मॉल टी स्मॉल टी लिया होगा, क्योंकि दोनों में सेम आ रहा है। सेम के लिए हम होमोजाइगस वर्ड यूज कर सकते हैं, और होमोजाइगस की जगह आप ट्रू वर्ड भी यूज कर सकते हो और प्योर वर्ड भी यूज कर सकते हो। तो मेंडल ने अपने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट में जो भी पेरेंट्स का चुनाव किया, जो भी पेरेंट प्लांट का चुनाव किया, वो सब कौन से थे? होमोजाइगस थे। होमोजाइगस थे या फिर ट्रू ब्रीडिंग आप उनको बोल सकते हो, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद आगे चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ ये जो कैरेक्टर मेंडल ने लिए वो सात कैरेक्टर थे कौन कौन से, ठीक है, उसके बारे में हम जानते हैं। तो देखो बच्चों, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि सात कैरेक्टर कौन कौन से थे। ऊपर में जो यहाँ पर जितने भी कैरेक्टर लिखे हुए हैं ये सभी कैरेक्टर डोमिनेंट कैरेक्टर हैं। डोमिनेंट क्या होता है, रिसेसिव क्या होता है, ये मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट में बता चुका हूँ। डेफिनेशंस मैं आपको इस LECTURE में जरूर बताऊंगा। और नीचे वाले जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो सभी कैसे हैं, रिसेसिव कैरेक्टर हैं, ठीक है जी। डोमिनेंट वो होता है जो दिखता है, D for dominant, D for दिखता है, ऐसे आप समझ लीजिए, ट्रिक बना लो, कुछ भी कर लो, जो दिखता है वो बिकता है, वही डोमिनेंट होता है, ऐसा मैंने आपको मंत्र भी दिया था, ठीक है। और रिसेसिव जो नहीं दिखता है, जो छिप जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए आप, यहाँ पर अगर मैं सीड शेप की बात करूं तो कौन सा कैरेक्टर डोमिनेंट है, राउंड। तो ये चीजें आप लोगों ने लर्न कर लेनी है, मैं हर एक को नहीं बताऊंगा बार बार, ठीक है ना। बस आप लोगों का रिवीजन भी हो जाए और आप लोगों का थोड़ा रिकैप हो जाए, इसके लिए मैं ये सब चीजें दोबारा से बता रहा हूँ, ठीक है ना।
सिर्फ डायग्राम बेसिस पे। एक्सप्लेन मैं इनको लास्ट LECTURE में कर चुका हूँ, ठीक है ना। फिलहाल आज हम डोमिनेंट की डेफिनेशन भी पढ़ेंगे और रिसेसिव की डेफिनेशन पढ़ेंगे, सभी की डेफिनेशन हम पढ़ेंगे। तो इस बात को अब क्लियर कर लेते हैं, जो मेंडल ने एक्सपेरिमेंट में यूज क्या किया था, ट्रू ब्रीडिंग वैरायटी यूज करी थी, ट्रू ब्रीडिंग, ठीक है ना। जैसे ये अगर मैं राउंड की बात कर रहा हूँ तो राउंड डोमिनेंट है तो कैपिटल आर डोमिनेंट के लिए भाई हम कैपिटल लेटर यूज करते हैं, याद रखना। डोमिनेंट के लिए क्या यूज करेंगे हम, कैपिटल लेटर, ठीक है ना। और जो कैपिटल लेटर हमने डोमिनेंट के लिए यूज किया है, सेम इसी कैपिटल लेटर का स्मॉल लेटर हम यूज करेंगे। जैसे कि यहाँ पर अगर मैंने कैपिटल आर यूज किया है जो कि इसका पहला वर्ड है, तो यहाँ पर मैं स्मॉल आर यूज करूंगा, ना कि डब्ल्यू। डब्ल्यू मैं यूज नहीं कर सकता यहाँ पर। ऐसे ही यहाँ पर मैं कैपिटल वाई यूज कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं स्मॉल वाई यूज करूंगा, ना कि कैपिटल जी या कुछ और, ठीक है। यहाँ पर कैपिटल आई तो यहाँ पर स्मॉल आई, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर कैपिटल जी तो यहाँ पर स्मॉल जी, यहाँ पर कैपिटल पी तो यहाँ पर स्मॉल पी, ठीक है। अच्छा, कुछ बुक्स में पर्पल की जगह भाई रेड दे रखा है, ठीक है ना। आप अगर यहाँ रेड दे रखा है तो उसके लिए हम कैपिटल आर यूज करेंगे और व्हाइट के लिए स्मॉल आर यूज करेंगे, ठीक है। बुक्स के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ आपको। और यहाँ पर अगर एक्सियल है डोमिनेंट तो कैपिटल ए यूज करेंगे और टर्मिनल के लिए स्मॉल ए यूज करेंगे। आप देख सकते हो एक्सियल फ्लावर कैसे दिखते हैं, इस एक्सिस के अलोंग ग्रो हो रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा, टॉल के लिए कैपिटल टी यूज करेंगे तो ड्वार्फ के लिए स्मॉल टी यूज करेंगे, ठीक है ना। अब ये कैपिटल टी स्मॉल टी मैं यूज क्या कर रहा हूँ, ये कैरेक्टर देखिए एक ये ऊपर में क्या है, ये कैरेक्टर है, दिस इज कैरेक्टर, ठीक है ना। ये क्या है, कैरेक्टर। अब इस कैरेक्टर के अलग अलग हमें ट्रेट्स दिख रहे हैं, तो ये क्या हो गया ट्रेट, ये क्या हो गया ट्रेट, तो ट्रेट वन ट्रेट टू। अब मैं आपको ये कहूं कि कैरेक्टर के लिए जो मैं वर्ड यूज कर रहा हूं, ऐसा डीएनए, ऐसी चीज जो कैरेक्टर के लिए रेस्पॉन्सिबल है, उसको क्या बोलेंगे हम, जीन बोलेंगे। अब जीन की अलग अलग फॉर्म मिल रही है, जैसे कैरेक्टर की अलग अलग फॉर्म मिल रही है मुझे, टॉल और ड्वार्फ, ऐसे ही जीन की अलग अलग फॉर्म मिल रही है मुझे, जैसे, जैसे कि जीन की फॉर्म वन और जीन की फॉर्म टू। ये बात ही मैं प्रीवियस LECTURE में डिस्कस कर चुका था। तो इनको हम बोलेंगे एलिल। जो मैंने यहाँ कैपिटल टी यूज किया ये क्या है, एलिल है, ठीक है। और ये क्या है, ये भी एलिल है, ठीक है ना। मैं बार बार नहीं बताऊंगा, ये लास्ट टाइम बता रहा हूँ, ठीक है, इसके बाद नहीं बताऊंगा, बस खत्म, ठीक है जी। तो ये चीजें आप याद कर लीजिए, सेवन कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स कौन कौन से थे, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ जाता है कि मेंडल ने कौन कौन से सेवन कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स स्टडी किए, ठीक है ना। अच्छा, अब देखिए, क्योंकि ये जो पी प्लांट है वो एक एनुअल प्लांट है, मतलब साल में एक ही बारी ग्रो होता है, अब मेंडल ने सात ही कैरेक्टर स्टडी किए और हर साल उसने एक कैरेक्टर पे स्टडी की, ठीक है। चलो ये बात आप अभी से याद रखना, क्योंकि एक कैरेक्टर पे उसने एक साल लगाया स्टडी करने में, तो सात कैरेक्टर स्टडी करने में कितने साल लगेगा, सात साल लगेगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। अब बस बहुत हो गया, ये मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ, ठीक है ना। आप बेसिक से उठ ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि मैं एक वीक का गैप लिया था, तो थोड़ा सा रिवीजन भी करा रहा हूँ, पता नहीं क्या ही हो रहा है, ठीक है ना। अब फिलहाल आगे चलते हैं। अब मैं ऐसे करूंगा, एक दिन ट्वेल्थ की वीडियो बनाऊंगा और एक दिन टेंथ की वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। एक दिन ट्वेल्थ, एक दिन टेंथ, तो ये शेड्यूल रहेगा मेरा, ठीक है। क्योंकि भाई बहुत चीजें देखनी पड़ती हैं मुझे, टाइम लिमिटेड है, हम्म, तो हमारी दोनों बोर्ड की क्लास आपके साथ चलें, इसलिए मैं स्किप कर करके ऐसे वीडियोस बनाऊंगा, ठीक है। और किसी का भी नुकसान नहीं होगा, LECTURE एकदम क्वालिटी LECTURE होगा और सभी को डिटेल्स में जितनी नॉलेज लेनी है, मतलब जो उनके लिए सफिशियंट है, ऐसे तो Biology का कोई एंड नहीं है, लेकिन जितनी भी नॉलेज आपको चाहिए वो सब नॉलेज मैं दे दूंगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं फिलहाल बिना किसी देरी के, तो स्टार्ट करते हैं। अब मेंडल के एक्सपेरिमेंट के आगे बात करते हैं, ठीक है ना। अब मेंडल ने एक क्रॉस जो यूज किया सबसे पहले वो है मोनो हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है ना। मोनो हाइब्रिड क्रॉस की डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हाइब्रिडाइजेशन कर रहे हैं प्लांट्स का, प्लांट्स का हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन देखो, हाइब्रिडाइजेशन वर्ड आया हाइब्रिड से। अब हाइब्रिड कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म, जीव या कुछ भी हो सकता है जो किसी कॉम्बिनेशन को शो कर रहा हो, किसी भी तरह के कॉम्बिनेशन को क्या कर रहा हो, शो कर रहा हो। जैसे कि यहाँ पर कोई कैरेक्टर वन है और यहाँ पर कोई कैरेक्टर टू है, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो कुछ भी बन रहा है, मतलब जिसके पास इस कैरेक्टर के लिए भी कुछ इंफॉर्मेशन है और, और इस कैरेक्टर के लिए भी कुछ इंफॉर्मेशन है, तो उसको हम हाइब्रिड बोलते हैं, ठीक है ना। तो हाइब्रिडाइजेशन ऑफ प्लांट्स तो आप समझ गए होंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, मोनो हाइब्रिड क्रॉस में हम हाइब्रिडाइजेशन करेंगे प्लांट्स का, है ना, with alternative forms of a single trait. अगर मैं एक ही ट्रेट को लेकर के चलूं, लाइक अगर मैं एक ट्रेट लेकर के चलूं, मान के चलो मैंने हाइट ले लिया, ठीक है ना, हाइट ले लिया, और हाइट की ही मैं अल्टरनेटिव फॉर्म दो कौन सी बात करूंगा, एक तो टॉल के लिए बात करूंगा मैं और एक ड्वार्फ के लिए बात करूंगा, ठीक है। तो टॉल और ड्वार्फ ये क्या होगी, इसकी अल्टरनेटिव फॉर्म हो गई, ठीक है ना। अब जब मैं इनको लेकर के हाइब्रिड पैदा करूंगा तो इस पूरे क्रॉस को मैं बोलूंगा मोनो हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है ना, मोनो हाइब्रिड क्रॉस, क्योंकि मैंने यहाँ पे मोनो वन सिर्फ एक ही कैरेक्टर लिया है और एक कैरेक्टर वो कौन सा है, हाइट, ठीक है ना, तो उसको मैं मोनो हाइब्रिड बोलूंगा। लगे हाथ मैं बता ही रहा हूं, चलो डाई हाइब्रिड में क्या होता है, डाई हाइब्रिड में क्या होता है, डाई मीन्स टू। यहाँ पे हम दो कैरेक्टर को ध्यान में रखते हुए दो कैरेक्टर की अल्टरनेटिव फॉर्म लेंगे, दो कैरेक्टर्स की अल्टरनेटिव फॉर्म लेंगे और उनकी अल्टरनेटिव फॉर्म से हम क्या बनाएंगे, उनके अल्टरनेटिव फॉर्म से हम बनाएँगे, एक हाइब्रिड पैदा करेंगे। यहाँ पर बस इतना डिफरेंस है, यहाँ पर हम एक कैरेक्टर लेकर के चल रहे हैं और डाई हाइब्रिड में हम दो कैरेक्टर लेकर के चलेंगे। देखेंगे, मैं समझाऊँगा आपको एक एक करके। फिलहाल आप मोनो हाइब्रिड क्रॉस को समझ लीजिए अच्छे से कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस में हम करेंगे क्या। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन कर रहे हैं प्लांट का अल्टरनेटिव फॉर्म को लेकर के, किसी भी एक कैरेक्टर को लेकर के। वो एक कैरेक्टर क्या हो सकता है, जैसे कि आपके हाइट है, ठीक है। अब मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, देखिए बच्चों क्रॉस देखिए अच्छे से, ठीक है। हाँ जी, जैसे कि मैंने ये प्योर टॉल प्लांट ले रखा है और प्योर ड्वार्फ प्लांट ले रखा है। ये एक दूसरे के अल्टरनेटिव ट्रेट हैं, अल्टरनेटिव मतलब एक टॉल है तो एक ड्वार्फ है, ये एक दूसरे के क्या हो गई, ये एक दूसरे के अल्टरनेटिव फॉर्म हो गए हैं, ठीक है जी। हम्म, अब प्योर टॉल लिया है, प्योर का मतलब है होमोजाइगस, तो इसका जो जीनोटाइप होगा वो इस तरह का कैपिटल टी कैपिटल टी, इसका क्या होगा, स्मॉल टी स्मॉल टी होगा, ठीक है जी। हाँ, अब मियोसिस होगा तो मियोसिस से गैमेट यहाँ से एक ही तरह का गैमेट बन सकता है, दैट इज दिस, और यहाँ से, यहाँ से एक ही तरह का गैमेट बन सकता है जो कि स्मॉल टी है, और यहाँ से कैपिटल टी है। अब ये गैमेट कैसे बने हैं मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप फिर भी जिद करके वीडियो में आगे चले जा रहे हो तो पहले बेसिक कॉन्सेप्ट की वीडियो पढ़ लो, तभी मेरे से जेनेटिक्स अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है ना, अदरवाइज जबरदस्ती मत करो, ठीक है। पहले बेसिक कॉन्सेप्ट की वीडियो देख लो, क्योंकि मुझे पता है दिमाग से स्लिप हो गया होगा, ऐसा हो जाता है इस उम्र में आपके साथ, है भाई इंसानों। हाँ जी, अब ये मैंने एक एक कैरेक्टर लिया है, एक एक कैरेक्टर की अल्टरनेटिव फॉर्म ली है, और उनसे मैं क्या बना रहा हूँ, हाइब्रिड। अब देखो हाइब्रिड कैसे बनेगा। अब इन दोनों गैमेट्स के मिलने से एक हाइब्रिड पैदा हो गया, मतलब इसके पास, इसके पास जो ये हाइब्रिड बना है, इसके पास इस पेरेंट वन का भी कुछ कैरेक्टर है, कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ से आई है और कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ से आई है, ठीक है ना। और ये प्लांट कैसा पैदा हो गया है, टॉल प्लांट पैदा हो गया है, ठीक है। तो ये मेंडल को उसके रिजल्ट में मिला। अगर ये यहाँ पर टॉल की जगह कोई वॉयलेट फ्लावर लेता और यहाँ पर व्हाइट फ्लावर लेता तो उसको वॉयलेट मिलता, ठीक है। तो ऐसे क्रॉस जिसमें हम क्या कराते हैं, आ, एक, एक ही कैरेक्टर की अल्टरनेटिव फॉर्म को लेकर के हाइब्रिड पैदा करते हैं, तो उसी को हम मोनो हाइब्रिड क्रॉस बोलते हैं, ठीक है ना। प्रॉपर डेफिनेशंस आप लोग यहाँ से देख सकते हो, ठीक है, जो मैंने यहाँ बॉक्स में लिखा हुआ है। इसके बाद अच्छा, जो ये बना है, मतलब ये कौन सी जनरेशन थी जो हमने सबसे पहले यूज करी थी, इस जनरेशन को हम बोलते हैं पी जनरेशन। इसको क्या बोलते हैं, पी जनरेशन बोलते हैं। पी जनरेशन का मतलब होता है पेरेंटल जनरेशन। अब पेरेंटल जनरेशन से जो ये हाइब्रिड पैदा हुआ है इसको हम बोलते हैं एफ वन जनरेशन। क्या बोलते हैं इसको हम, एफ वन जनरेशन। एफ वन का मतलब होता है फर्स्ट फीलियल जनरेशन। इसकी डेफिनेशन अगर आप समझना चाहते हो तो देख लीजिए, मैंने यहाँ डेफिनेशन बता रखी है। ये क्या होता है, रिजल्ट होता है ऑफ द इनिशियल क्रॉस। जो भी क्रॉस मैंने सबसे पहले लिया है, तो सबसे पहले क्रॉस मैंने यही लिया है, इन दोनों का क्रॉस लिया है, तो जो भी इसका रिजल्ट होता है उसी को हम एफ वन जनरेशन बोलते हैं, ठीक है ना।
इनिशियल क्रॉस, ठीक है ना। हाँ जी, और यहाँ पर जो हमने प्लांट यूज करे थे वो जेनेटिकली क्या थे, डिस्टिंक्ट थे, एकदम जेनेटिकली क्या है, डिस्टिंक्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जीनोटाइप अलग है और इसका जीनोटाइप अलग है। यहाँ पर कैपिटल टी कैपिटल टी है, यहाँ पर स्मॉल टी स्मॉल टी है, ठीक है। अच्छा, ये नॉर्मली अभी आप मेंडल के अकॉर्डिंग डेफिनेशन समझ रहे हो, ठीक है। आगे मैं बहुत चीजें बदलने वाला हूँ जब मैं नॉन मेंडेलियन genetics पढ़ाऊंगा और अपनी तरफ से भी क्रॉस पढ़ाऊंगा। बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत बड़ा, जैसे ट्वेल्थ क्लास में फिजिक्स में ऑप्टिक्स है, ऐसे ही यहाँ पर ये चैप्टर है, ठीक है जी। तो बने रहिए वीडियो में, मैं जून जून तक ये चैप्टर खत्म कर दूंगा, ठीक है। फिलहाल अब F1 जनरेशन की जब मैं क्या कराऊंगा, सेल्फिंग कराऊंगा। देखिए बच्चों, सेल्फिंग का मतलब क्या होता है, सेल्फिंग का मतलब होता है इस जीनोटाइप का क्रॉस इसी तरह के जीनोटाइप के साथ कराना, उसी को क्या बोलते हैं हम, सेल्फिंग बोलते हैं। तो सेल्फिंग जब मैं कराऊंगा, ठीक है, तो उससे जो भी रिजल्ट पैदा होगा उसको मैं F2 बोलूंगा। क्या बोलूंगा भाई, उसको मैं F2 जनरेशन बोलूंगा, ठीक है। F2 जनरेशन की डेफिनेशन फिर क्या देंगे हम, F2 जनरेशन की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, खुद सोचो। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि हाँ F1 जनरेशन की सेल्फिंग का रिजल्ट ही F2 जनरेशन होता है, तो आप एकदम सही सोच रहे हो, क्योंकि यही डेफिनेशन है, the result of selfing in F1 generation. जब हम F1 जनरेशन में सेल्फिंग कराते हैं तो उसका जो रिजल्ट आता है उसी को हम F2 जनरेशन बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर इसकी मैं एक और डेफिनेशन अगर आपको बताऊं F1 जनरेशन की, तो आप ये भी कह सकते हो the result of P generation, the result of cross between P generation, ठीक है ना। तो पी जनरेशन का जो भी रिजल्ट आएगा वही क्या कहलाएगा आपका F1 जनरेशन कहलाएगा, ठीक है। हाँ जी, इन डेफिनेशन को आप लिख लेना, ठीक है, जो मैंने यहाँ बताई है सभी डेफिनेशन आपको याद होनी चाहिए। लाइक मोनोहाइब्रिड क्रॉस की डेफिनेशन क्या है, F1 जनरेशन की डेफिनेशन क्या है, F2 जनरेशन की डेफिनेशन क्या है। तो इस LECTURE में मैं आपको बेसिकली टर्मिनोलॉजीज पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। समझ तो आपने बहुत कुछ लिया है, लेकिन आप एग्जाम में कैसे लिख के आएंगे वो भी तो आना चाहिए, नहीं तो फिर कहोगे सर ज्ञान तो बहुत कुछ है लेकिन एग्जाम में कुछ लिख नहीं पाए, है ना। अच्छा, अब मेंडल ने एक्सपेरिमेंट में ये सब किया, मोनोहाइब्रिड क्रॉस किया, ठीक है, और रिजल्ट में उसको F1 जनरेशन में कोई एक कैरेक्टर उसको निकलता हुआ दिखाई दिया, और F2 जनरेशन में F2 जनरेशन क्या होती है उसने उसको भी डिफाइन किया था, ठीक है। अच्छा, बाद में क्या हुआ था, मेंडल ने जो क्रॉस है पी प्लांट का वो दो कैरेक्टर्स को ध्यान में रखते हुए भी किया था, जिसको कि डाई हाइब्रिड क्रॉस बोलते हैं। वेट कीजिए, डाई हाइब्रिड क्रॉस इतना अच्छे से समझाऊंगा कि आप भी पूरे यूट्यूब पे घूम लेना, ऐसा नहीं मिलेगा, ठीक है, मेरे पास वो ट्रिक है। इसके बाद।
हाँ जी, अब मेंडल का एक्सपेरिमेंटल प्लांट, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है कि मेंडल ने पी कौन सा प्लांट चुना और उसको ही क्यों चुना और उसको चुनने के उसको बेनिफिट क्या क्या मिले, ठीक है ना। तो आपके सामने पेश है मेंडल का वो पौधा जो उसने चूज किया था एकदम एचडी क्वालिटी में, इसको बोलते हैं गार्डन पी, ठीक है ना, गार्डन पी। देखिए बच्चों डिफरेंस है गार्डन पी में और स्वीट पी में। स्वीट पी का साइंटिफिक नेम होता है लेथाइरस ओडोरेटस, ठीक है ना, ये स्वीट पी है, तो कंफ्यूज मत हो जाना स्वीट पी और गार्डन पी में, ठीक है ना। साइंटिफिक नेम है, इसको लिख लीजिएगा, मैं आगे कुछ बताने जा रहा हूँ, ठीक है। अब इस प्लांट को चुनने का मेंडल को फायदा क्या हुआ वो सुन लीजिए ध्यान से। सबसे पहला, पहला तो ये कि उसकी लाइफ स्पान बहुत कम है प्लांट की। अगर हम मेंडल स्टडी करता किसी बरगद के पौधे पर, तो बरगद का पौधे की जो लाइफ स्पान है वो तो थाउजेंड ईयर्स है, तो थाउजेंड ईयर में तो मेंडल को पता नहीं दस बीस बार जन्म लेना पड़ता भाई, है ऐसे थोड़ा ना चलेगा। अब शॉर्ट लाइफ स्पान है तो फायदा क्या हुआ है, अपनी एक ही उम्र में उसने लगभग सात कैरेक्टर स्टडी कर लिए, ठीक है ना, छोटी लाइफ स्पान होने की वजह से। इसके बाद एक जो फ्लावर थे वो परफेक्ट बाइसेक्सुअल फ्लावर थे। अभी मैंने एक टर्म डिस्कस करी थी F two generation. F two generation कैसे पैदा होती है, एफ वन की सेल्फिंग से पैदा होता है, एफ वन की सेल्फिंग से। और सेल्फिंग का मतलब होता है, मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट में बताया था, सेल्फ पॉलिनेशन। अब आप मुझे खुद बताएं, अगर कोई फ्लावर, अच्छा सेल्फ पॉलिनेशन भी यहाँ पर में ना ऑटोगेमी वाला है, याद रखना, सेल्फ पॉलिनेशन में कौन सा वाला है यहाँ पर, ऑटोगेमी। अगर कोई फ्लावर बाइसेक्सुअल नहीं है, कोई फ्लावर बाइसेक्सुअल नहीं है, तो क्या उसके अंदर ऑटोगेमी पॉसिबल होगी? आपका जवाब आना चाहिए नो, उसके अंदर ऑटोगेमी पॉसिबल नहीं होगी, ठीक है ना। हाँ जी, आगे चलते हैं। हम्म, तो उसके बाद बाइसेक्सुअल थे, और इसके बाद अब बाइसेक्सुअल फ्लावर होने के बाद एक चीज और देखने को मिली मेंडल को कि ये फ्लावर जो है वो सेल्फ पॉलिनेशन बहुत ज्यादा करते हैं, और इस तरह से मेंडल को बिना कुछ करे, बिना कुछ एक्स्ट्रा एक्सपेरिमेंट करे प्योर लाइन पैदा करने को मिल गई, ठीक है ना, प्योर लाइन वो पैदा कर पाया है। इस LECTURE के बाद मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा क्रॉसेस कितने तरह के होते हैं, तब मैं आपको बताऊंगा कि तीन तरह के क्रॉस पढ़ाऊंगा मैं आपको, टेस्ट क्रॉस, बैक क्रॉस और रेसिप्रोकल क्रॉस, रेसिप्रोकल क्रॉस। तब मैं आपको बताऊंगा कि बैक क्रॉस क्या होता है। फिलहाल यहाँ पे थोड़ा सा आइडिया ले लीजिए बैक क्रॉस का, जहाँ पे हम पेरेंटल वन लेते हैं, पेरेंटल टू, लाइक यहाँ पर मैंने कैपिटल टी कैपिटल टी लिया है और यहाँ पर मैंने स्मॉल टी स्मॉल टी लिया है, और इनसे पैदा हुआ है एफ वन जनरेशन में क्या पैदा हो गया है, टॉल पैदा हो गया है, ठीक है ना। अब अगर मैं इसका क्रॉस चाहे इससे कराऊं चाहे इससे कराऊं, ठीक है ना, अगर मैं इसका क्रॉस किसी से भी कराऊं।
ठीक है, अच्छा, तो इसको हम बोलते हैं बैक क्रॉस, चाहे किसी से भी कराऊं मैं क्रॉस को क्या बोलेंगे, बैक क्रॉस बोलेंगे। तब मैं आपको ये भी बताऊंगा कि बैक क्रॉस का हम यूज करते हैं प्योर लाइन पैदा करने में। फिलहाल आप खुद देखिए, अगर मैं इसका क्रॉस लाइक दिस, इसका अगर मैं सेल्फ पॉलिनेशन कराऊं तो मुझे प्योर लाइन ही तो मिलेगी, होमोजाइगस होमोजाइगस ही तो मिलेंगे सभी, मिलेंगे नहीं मिलेंगे? अच्छा, अगर मैं इसका क्रॉस इससे कराऊं, ठीक है, सॉरी इसका क्रॉस लाइक हेट्रो का क्रॉस हेट्रो से कराऊं, तब भी मुझे क्या मिलेंगे, तब मुझे क्या मिलेगा, कैपिटल टी कैपिटल टी 25% मिलेगा, ठीक है, और कैपिटल टी स्मॉल टी 50% मिलेगा, और स्मॉल टी स्मॉल टी 50% मिलेगा। तो इस रिजल्ट में मुझे क्या मिला सेल्फिंग करने से, प्योर लाइन मिल रही है नहीं मिल रही है, ये प्योर ही तो है। अच्छा, अगर मैं क्रॉस कराऊं इसका इसी के साथ, तो सेल्फिंग से मुझे क्या मिल रहा है, सेल्फिंग से मुझे अगेन प्योर लाइन मिल रही है। तो सेल्फ पॉलिनेशन से ये फायदा है कि हम प्योर लाइन पैदा कर सकते हैं, ठीक है ना। और प्योर लाइन का डेफिनेटली कुछ फायदा मिलता है कि हम किसी भी एक्सपेरिमेंट में उस कैरेक्टर को अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं। हाँ जी, अब इसके जो प्लांट है वो large number of seed produce करते हैं, जिससे कि उसको एक्सपेरिमेंट में हेल्प मिलती है, ठीक है ना। अगर उसने एक्सपेरिमेंटल कोई एरर भी कर दिया है तो उसके एरर को ठीक करने के लिए उसके पास और भी अदर सीड्स हैं जिसके ऊपर वो स्टडी कर सकता है और अपने आंकड़ों को ठीक कर सकता है, ठीक है ना। क्योंकि उसने उस, अ, पी प्लांट से क्या पैदा होते हैं, लार्ज नंबर ऑफ सीड पैदा होते हैं एक ही जनरेशन में। इसके बाद और बात करते हैं, अ, जो ये पी प्लांट की मेंटेनेंस है वो एकदम केसर की खेती की तरह तो नहीं है कि एक किला में जाकर के या फिर एक बहुत बड़े एरिया में जाकर के आपको बस 100 ग्राम ही, अ, केसर पैदा होगा, ठीक है, ऐसा तो नहीं है। तो पी प्लांट जो है उसकी मेंटेनेंस बहुत ही सस्ती है और इजी है, एकदम हैंडल कर सकते हो आपको, आप लोग भी इसकी खेती कर सकते हो बहुत आराम से, ज्यादा मेंटेनेंस का खर्चा नहीं है इसका, ठीक है। खर्चा से याद आया, मेंडल ना गरीब था, मैंने आपको बताया होगा कभी प्रीवियस LECTURE में, ठीक है। इसके बाद मेंडल ने बहुत सारे, बहुत सारे क्या, 7, ठीक है ना, number of easily detectable contrasting character या ट्रेट्स अवेलेबल हो मिल गए थे मेंडल को, किसके ऊपर, पी प्लांट के ऊपर। और वो 7 कैरेक्टर कौन कौन से मैंने आपको अभी बताया था, अभी बताया था बच्चों, है ना, भूलना नहीं है, अभी बताया था। मैं आपको दिखा देता हूँ वो स्लाइड, अगर आपके दिमाग से उतर रही हो ये बात। देखो यहाँ बताया था, इधर मैं बताया था, ठीक है। तो ये 7 कैरेक्टर्स आपको याद रखने हैं। अब आगे चलते हैं।
हाँ जी, तो आपको पता चल गया है मेंडल ने ये प्लांट क्यों चूज किया है, एंड डेफिनेटली मुझे नहीं लगता आप इसको भूलेंगे, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाता है, इसलिए मैंने आपको बताया है, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद है मेंडल ने अब जो ये अपना एक्सपेरिमेंट किया है उसकी ऑब्जर्वेशन उसको क्या-क्या मिली, उसकी ऑब्जर्वेशन उसको क्या-क्या मिली। तो मैं यहाँ पर वापस से एक मोनोहाइब्रिड क्रॉस आपको पढ़ाना चाहूँगा साइड में। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में मैं एक ही कैरेक्टर ले रहा हूँ यहाँ पे, मान के चलो मैंने यहाँ पे ले लिया है pure tall plant according to Mendel, ठीक है, क्योंकि मेंडल ने प्योर मतलब कि ट्रू ब्रीड्स के यूज किए थे। तो आप अगर कंफ्यूज हो रहे हो कि ट्रू और प्योर में डिफरेंस क्या है, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था वीडियो में, पीछे जाके थोड़ा सा पहले से देख लो कि प्योर कोई होमोजाइगस और उसी को हम ट्रू बोलते हैं, ठीक है ना। तो प्योर टॉल प्लांट लिया है एक मैंने और एक लिया है प्योर ड्वार्फ, ठीक है। और प्योर टॉल का जीनोटाइप हो कैपिटल टी कैपिटल टी, इसका हो गया स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है जी। हाँ, अब यहाँ से एक ही तरह का गैमेट बन सकता है कैपिटल टी, और यहाँ से भी एक ही तरह का गैमेट बन सकता है स्मॉल टी। देखो भाई, ये एक ही तरह का गैमेट क्यों बना, फ्यूचर में तो मैं ये बताऊँगा capital A small A capital B capital B capital C small C, इससे कितने तरह के गैमेट बनेंगे, ठीक है ना, ये भी बताऊँगा। तो उसके लिए हमसे जुड़े रहें, ठीक है, इस वीडियो से जुड़े रहें, हमारे चैनल से जुड़े रहें। फ्यूचर में ऐसी वीडियोस दूँगा मैं तुम्हें स्पेशल genetics की, और इसकी तो मैं लाइव क्लास दूँगा तुम्हें इस तरह के क्वेश्चंस की, ठीक है, लाइव क्लास दूँगा, क्योंकि अब आप लोगों की दुआओं और आप लोगों की सपोर्ट, आप लोगों के प्यार की वजह से हमारे थाउजेंड सब्सक्राइबर हो चुके हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, मैं ऐसे ही आप लोगों के लिए मेहनत करता रहूँ। हाँ जी, तो जब ये दोनों हाइब्रिड फॉर्म करेंगे तो एफ वन जनरेशन में क्या मिलेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है ना, कैपिटल टी स्मॉल टी, ये मिला मुझे एक, तो मुझे क्या मेंडल को, आप भी करोगे तो आपको ही मिलेगा। तो एफ वन जनरेशन हो गई है, और इसमें क्या मिले, सभी टॉल प्लांट मिले। आपको पता होना चाहिए टॉल प्लांट कौन सा, ये इम्प्योर है, इम्प्योर बोल दो या हाइब्रिड बोल दो या हेट्रोजाइगस बोल दो, मैं यहाँ पे हेट्रोजाइगस लगा हूँ, ठीक है, एच टी शॉर्ट में एच टी। अच्छा, अब क्या होगा इसके बाद, इसके बाद कराई जाएगी सेल्फिंग। सेल्फिंग, सेल्फिंग का मतलब क्या है, कैपिटल टी स्मॉल टी का cross capital T small T से, ये है हमारे एफ वन के जीनोटाइप, ठीक है। मतलब सेल्फिंग हो रही है, यहाँ से दो तरह के गैमेट बनेंगे, दो तरह के गैमेट कैसे बनेंगे, यहाँ पर एक कैपिटल टी बनेगा, एक स्मॉल टी बनेगा, ठीक है, और यहाँ से भी एक कैपिटल टी बनेगा और एक स्मॉल टी बनेगा, ठीक है। अब निकालो रिजल्ट, इसको इससे मिलाओ, फिर इसी को उसके दूसरे से मिलाओ, फिर इसको स्मॉल को इसे कैपिटल से और यहाँ से यहाँ, इस तरह से जब आप मिलाएँगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा capital T capital T capital T small T capital T small T small T small T, ठीक है ना। तो आपको रेशो मिलेगा वन रेशो ये टू रेशो वन, ये इनका जीनोटिपिक रेशो है। जैसे कि आपको स्मॉल टी स्मॉल टी जीनोटाइप कितनी बार मिला, एक बारी, और ये कितनी बारी मिला, दो बारी, और ये एक बारी, ठीक है जी। हाँ, तो जीनोटिपिक रेशो आ चुका है यहाँ पर वन रेशो टू रेशो वन। और फिनोटिपिक रेशो अगर मैं बात करूँ, अगर मैं फिनोटिपिक रेशो की बात करूँ तो देखिए मैं कलर वेरिएशन कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये भी टॉल मिला है और ये भी क्या मिले हैं, टॉल मिले हैं, कितने, दो, और ये कितने मिले हैं, एक मिला है ड्वार्फ। तो टॉल और ड्वार्फ का रेशियो कितना आ जाएगा, टॉल रेशियो ड्वार्फ। अगर मैं फिनोटिपिक की बात करूँ तो मैं आपको बताऊँगा फिनोटाइप क्या होता है, ठीक है ना। अगर आप जैसी आत्माओं को अभी तक भी प्रीवियस वीडियो देखने का शौक नहीं है तो हाँ जी, डी डब्ल्यू ए आर, तो टॉल कितने बने, थ्री रेशियो वन। तो फिनोटिपिक रेशियो हमारा आ चुका है यहाँ पर थ्री रेशियो वन, और जीनोटिपिक रेशियो हमारा आ चुका है वन रेशियो टू रेशियो वन, ठीक है जी। हाँ जी, आगे चलते हैं फिलहाल फटाक से, और मैं बताता हूँ मेंडल ने क्या क्या ऑब्जर्व किया, जो कि आप देख सकते हो। F one progeny always resemble one of the parent of the trait of other parent, और जो ट्रेट है दूसरे पेरेंट का वो दिख नहीं रहा है। देखो मेंडल क्या बोल रहा है, देखिए पहले तो ये हमेशा याद रखना कि मेंडल ने हमेशा ही क्या लिया है, प्योर प्लांट लिए हैं एज अ पी जनरेशन, ठीक है ना। पी जनरेशन उसने क्या लिया, प्योर प्लांट ही लिए हैं, और प्योर से जो, प्योर से जो भी एफ वन जनरेशन फॉर्म हो रही है उसमें किसी एक ही पेरेंट का कैरेक्टर दिख रहा है। किस पेरेंट का कैरेक्टर दिख रहा है, इसे टॉल पेरेंट का कैरेक्टर दिख रहा है, दूसरे का कैरेक्टर नहीं दिख रहा है। तो एक ऑब्जर्वेशन आपके समझ में आ गई होगी। दूसरे की बात करते हैं फटाक से, ठीक है जी। हाँ जी, इसके बाद बात करते हैं जो एफ टू स्टेज है वहाँ पे दोनों पेरेंटल ट्रेट हमें दिख रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर पेरेंटल ट्रेट ये है हमारे पेरेंटल ट्रेट कौन कौन से, टॉल हैं और ड्वार्फ हैं। तो एफ टू जनरेशन, हमारी ये जनरेशन कौन सी आ गई है, एफ टू जनरेशन आ गई है, और एफ टू जनरेशन में दोनों ही पेरेंटल ट्रेट दिख रहे हैं, टॉल भी और ड्वार्फ भी दिख रहा है ना, टॉल भी और ड्वार्फ भी, ठीक है। कौन से प्रोपोर्शन में दिख रहा है, थ्री रेशियो वन, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बताया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं, the contrasting traits did not show any blending at either F1 और F2 stage. Blending का मतलब है, देखो बच्चों, अगर इस टॉल प्लांट की हाइट मैंने आपको दे दी है यहाँ पर, मान के चलिए इस टॉल प्लांट की हाइट है थर्टी सेंटीमीटर मान लो, ठीक है ना।
और इस प्लांट की हाइट है टेन सेंटीमीटर। तो जो ये टॉल प्लांट पैदा हुआ है ये थर्टी सेंटीमीटर का ही पैदा हुआ है। मिक्सिंग का मतलब है ये ट्वेंटी फाइव, कहने का मतलब ये दस से लेकर तीस के बीच का नहीं मिलेगा, ठीक है ना, ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर ऐसा मिलता तो उसको हम बोलते कि मिक्सिंग हमें देखने को मिल रही है, लेकिन मेंडल जी ने क्या बोला है कि कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट जो है वो कोई भी मिक्सिंग शो नहीं करते हैं, ठीक है ना, कोई भी मिक्सिंग शो नहीं कर रहे हैं दोनों ही स्टेज में, एफ वन में भी और एफ टू में भी। कहीं आप सोच रहे हो कि एफ वन में तो चलो टॉल की हाइट उतनी होगी, जो ये, जो ये बीच में यहाँ पर बने हैं, ये जो बने हैं, क्या इनकी हाइट बीच की होगी, मिक्सिंग वाली होगी? नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। इसके बाद आगे बात करते हैं, डाई हाइब्रिड क्रॉस में भी ऐसा ही रिजल्ट देखने को मिलता है, मतलब कि मिक्सिंग देखने को नहीं मिलती है। जैसे मोनो हाइब्रिड क्रॉस में कोई मिक्सिंग देखने को नहीं मिली, ऐसे ही डाई हाइब्रिड क्रॉस में भी हमें कोई भी मिक्सिंग देखने को नहीं मिलेगी। बात करते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस के एफ टू जनरेशन के फिनोटिपिक रेशियो की। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस के एफ टू जनरेशन का फिनोटिपिक रेशियो आप अभी थोड़ा रट लीजिए, nine ratio three ratio three ratio one. मैं आपको सिखाऊँगा जब मैं आपको डाई हाइब्रिड क्रॉस पढ़ाऊँगा, ठीक है ना। फिलहाल इसके बाद आगे चलते हैं। हाँ जी, मेंडल ने इतना सब एक्सपेरिमेंट करने के बाद कुछ सोचा कि कुछ तो है जो पास हो रहा है बिना चेंज हुए पेरेंट से उनकी ऑफस्प्रिंग में, गैमेट्स के द्वारा, जनरेशन के बाद, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। तो मेंडल कोई Biology का स्टूडेंट तो था नहीं, मैथ पढ़ता था, तो उसने उस चीज को, उस चीज को, उस समथिंग को उसने नाम दे दिया फैक्टर। और आज हम इस फैक्टर को किस नाम से जानते हैं? जीन के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके बाद अब और बात करते हैं जी आपके सामने कुछ terminologies की कि जीन क्या है। तो देख लो बच्चों, जीन क्या होता है, यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस होता है। डेफिनेशन बता रहा हूं फटाक से, आप इनको एज इट इज याद कर लीजिए और इनके मीनिंग आप लोग ऑलरेडी समझ चुके हो। मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट से लेकर और इस गिवन स्लाइड से पहले तक सब कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। हाँ जी, और एक बात है कि इस जीन के पास क्या होता है, इंफॉर्मेशन होती है जो कि जरूरी होती है किसी भी पर्टिकुलर ट्रेट के एक्सप्रेस होने के पीछे। और एक कैरेक्टर एक्सप्रेस कैसे होते हैं वो भी मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट में पढ़ा दिया था। अब मैं इतना ज्यादा बेसिक कॉन्सेप्ट बेसिक कॉन्सेप्ट क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि मैं एक वीक बाद आया हूं, क्या पता आपके दिमाग से उतर गया हो, तो कैसे भी टाइम निकाल के वो वीडियोस देख लो, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका, ठीक है। फिलहाल बात करते हैं एलील्स की। तो एलील की डेफिनेशन कैसे देंगे, the slightly different forms of a same gene. एक ही जीन की अलग अलग फॉर्म जो होती है उसी को हम एलील बोलते हैं। जैसे कि अगर मैं हाइट के लिए कोई जीन होगी, हाइट के लिए कोई जीन होगी किसी पर्टिकुलर क्रोमोसोम पर यहाँ, ठीक है ना। अब इसकी अलग अलग फॉर्म मिल सकती है, या तो ये हाइट को बढ़ाएगा या फिर हाइट को नहीं बढ़ाएगा। अब मैं ये क्या कर रहा हूँ क्रोमोसोम पर, यहीं क्यों बना रहा हूँ मैं इन्हें, ये सब चीजें भी बेसिक कॉन्सेप्ट्स में है। सर बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट मचा रहे हो, क्यों मचा रहे हो, हम तो इरिटेट हो रहे हैं, हम पढ़ लेंगे ना बेसिक कॉन्सेप्ट, तो पढ़ लो जाके, ठीक है। होमोजाइगस क्या होता है सुन लीजिए ध्यान से। The allelic pair of gene for a particular character are identical. देखो बच्चों एलिल्स, एलिल्स ना पेयर में मिलते हैं, एलिल्स पेयर में मिलते हैं, जैसे कि ये पेयर में मिल रहा है, इसको हम पेयर में लिखते हैं, इसको हम पेयर में लिखते हैं, इसको हम पेयर में इसलिए लिखते हैं क्योंकि क्रोमोसोम्स एक डिप्लॉइड सेल में पेयर में ही मिलते हैं, ठीक है ना। हाँ, और अगर दोनों एलिलिक पेयर सेम है, जैसे कि यहाँ पर कैपिटल टी, यहाँ पर कैपिटल टी, यहाँ पर स्मॉल टी, यहाँ पर स्मॉल टी, तो ऐसे केस को हम होमोजाइगस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? होमोजाइगस, ठीक है जी। अच्छा, और अगर एलिलिक पेयर किसी पर्टिकुलर जीन्स के क्या है, आइडेंटिकल नहीं है, जैसा कि मैं यहाँ देख सकता हूं, तो उसको हम बोलेंगे हेटेरोजाइगस, ठीक है। होमोजाइगस के लिए और भी टर्म है जो मैंने आपको पढ़ाई है। अरे भाई, है ना, होमोजाइगस के लिए मैंने और टर्म क्या बताई है, मैं बता देता हूँ फिर से। आपकी आत्माएँ ऐसी हैं जो सरक सकती हैं। होमोजाइगस के लिए आप वर्ड यूज कर सकते हो प्योर या फिर ट्रू, ठीक है। हेटेरो के लिए आप टर्म यूज कर सकते हो इम्प्योर या हाइब्रिड, ठीक है जी। अब, अब बस और मेहनत मत कराओ भाई, बहुत दुख होता है। इसके बाद हाँ जी, जीनोटाइप क्या होता है सुनिए ध्यान से। किसी भी ऑर्गेनिज्म का फुल हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन बता दे जो, वही उसका जीनोटाइप होता है। लाइक अगर मैंने दो टॉल प्लांट सामने रखे हुए हैं और एक का जीनोटाइप ये है और एक का जीनोटाइप ये है, तो अगर आपको इनका जीनोटाइप पता है तो आप इसका हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन बता दो कि ये फ्यूचर में जाकर के क्या करने वाला है और ये फ्यूचर में क्या करने वाला है। लेकिन अगर आपको सिर्फ ये पता है कि ये टॉल है तो आप नहीं बता सकते कि ये फ्यूचर में क्या करने वाला है। क्यों? क्योंकि आपको इनके जीनोटाइप नहीं पता है, और जीनोटाइप नहीं पता है तो इसकी जीन के बारे में नहीं पता है, और जीन के बारे में नहीं पता है तो आपको इनहेरिटेंस के बारे में क्या ही बताओगे, और जब इनहेरिटेंस के बारे में नहीं बताओगे तो हेरिडिटी तो सेम ही टर्म होती है, है ना, इनहेरिटेंस की, तो उसके बारे में भी नहीं बता पाओगे। तो ये जो टर्म होती है जो मैं ब्रैकेट में लिखता हूँ, इनको हम बोलते हैं जीनोटाइप, जो कि एक्चुअल में क्या बताती हैं, हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन के बारे में बताती हैं, ठीक है जी। आगे चलते हैं। अब फिनोटाइप क्या बताता है? अभी फिनोटाइप बताता है किसी भी ऑर्गेनिज्म का एक्चुअल ऑब्जर्व प्रॉपर्टी बताता है, किसी, किसी भी ऑर्गेनिज्म की जो हम ऑब्जर्व करते हैं प्रॉपर्टी। लाइक देखो, हम किसी को बाहर से देख के उसके जीनोटाइप को तो पता नहीं लगा सकते हैं, लेकिन उसके फिनोटाइप को हम देख सकते हैं बाहर से ही। जैसे कि वो प्लांट अगर टॉल है तो उसको हम देख सकते हैं, उसको हम क्या कर सकते हैं, उसको तो हम देख सकते हैं।
ठीक है ना, इसको तो हम देख सकते हैं ना, लेकिन क्या मैं इसके अंदर के जीनोटाइप को पता लगा लूँ कि ये कैपिटल टी कैपिटल टी है, कैपिटल टी स्मॉल टी है, तो नहीं पता लगा सकते, ठीक है ना। जिसको हम पता लगा सकते हैं, देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसी को हम फिनोटाइप बोलते हैं, और जिसको हम नहीं देख सकते वो जीनोटाइप होता है, ठीक है। अच्छा, आगे चलते हैं, फटाक से आगे चलते हैं। हालांकि ऐसे क्रॉसिंग में तुम्हें पढ़ाऊंगा जिसमें तुम्हें जीनोटाइप फाइंड आउट करना रहेगा अपने ही इन कॉन्सेप्ट्स का यूज करते हुए, ठीक है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बस पता नहीं एक हफ्ते से मैं बिजी चल रहा था इसलिए मैं क्लास नहीं ले पाया था। फिलहाल अब देखो भाई, डोमिनेंट कैरेक्टर क्या होता है, डोमिनेंट क्या होता है। अगर डिसिमिलर फैक्टर या फिर एलील एक साथ हैं तो उनमें से जो एलील खुद को एक्सप्रेस कर देगा उसी को हम डोमिनेंट एलील या जीन बोल देंगे, ठीक है ना। जैसे कि ये एक डिसिमिलर चीज है, ठीक है ना, यहाँ पे डिसिमिलर फैक्टर या फिर डिसिमिलर एलील हमें दिख रही हैं, तो डिसिमिलर एलील जो हमें दिख रही हैं इसमें से जो एक्सप्रेस कर जाएगा, जिसका कैरेक्टर एक्सप्रेस कर जाएगा वो क्या हो जाएगा, डोमिनेंट हो जाएगा, और जिसका कैरेक्टर एक्सप्रेस नहीं करेगा वो क्या हो जाएगा, रिसेसिव हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको यहाँ बताने जा रहा हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे सेम वही है जिसका मास्क हो जाता है। और ये चीज भी मैं अगेन रिपीट करूंगा, मैं इसको आपको लॉ ऑफ डोमिनेंस में पढ़ा चुका हूँ। फिलहाल मैंने ये आपको क्विक रिव्यू भी हो गया इस LECTURE में हमारा, है ना, एक तीर से बहुत सारे शिकार हो चुके हैं हमारे, हमारा क्विक रिवीजन भी हो चुका है, ठीक है। और हम अपने आ, कुछ terminologies जो डेफिनेशंस हैं उनको भी हम सीख चुके हैं, ठीक है ना। और आपको ये भी होश आ चुका है कि हाँ सर मेहनत कर रहे हैं और हमें भी अपनी मेहनत कर लेनी चाहिए, क्योंकि कोरोना का तो भरोसा नहीं है, ठीक है ना। और आप मेरे ही अंडर में पढ़ाई कर रहे हो तो मेरे अंडर में पढ़ाई कर रहे हो तो रेस्पॉन्सिबिलिटी मेरी बन जाती है, ठीक है ना, एज अ टीचर। तो आगे चलते हैं फटाक से। और एक डाउट था बच्चे का, वो मैं लेता हूँ यहाँ पे। तो एक डाउट आया था, ठीक है, उसके बारे में बात करते हैं। अब देखो प्रीवियस लेक्चर्स के अकॉर्डिंग ही ये डाउट है, तो इसको वो ही समझ पाएंगे जिन्होंने मेरे लास्ट लेक्चर्स देखे होंगे। तो वो बच्चे जिन्होंने मेरे लास्ट लेक्चर्स नहीं देखे हैं, लास्ट वाले बोल रहा हूँ, ठीक है, हाँ, जिन्होंने मेरे लास्ट लेक्चर नहीं देखे हैं वो पहले उन लेक्चर्स को देख लो, तभी जाकर के डाउट्स पूछना, ठीक है, तभी जाकर के आपको ये डाउट समझ में आएगा। इस वीडियो को यहीं आप इसके सेकंड्स याद रख लो और बाद में देख लेना कभी भी, ठीक है। अच्छा, अब देखो क्वेश्चन ये आया है कि डीएनए में चेंज हुआ तो म्यूटेशन हुआ। हाँ जी सही बात है, डीएनए के अंदर एक एक करके से ये जो डाउट है इसको बहुत शांति से सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। मैंने आपको बताया था डीएनए में जब भी कुछ भी चेंज आ जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, म्यूटेशन बोलते हैं, ठीक है ना। उसमें कुछ भी चेंज आ जाता है तो म्यूटेशन बोलते हैं।
अगर ये एरर यानी कि म्यूटेशन हाइट वाले डीएनए में हो, हाइट वाला डीएनए, ठीक है ना, हाइट। अब हाइट एक कैरेक्टर है, ठीक है ना, इसके लिए किसी जीन की बात कर रही होगी ये बच्ची, ठीक है ना, हाँ जी, तो हाइट वाला, ठीक है। हम्म तो क्या इसी केस में हाइट मिड में रह जाती है? हाँ देखो डिपेंड करता है भाई, बहुत अच्छा है ये जो डाउट आया है, मेरे हिसाब से ये डाउट आया है कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस से, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस से। देखो भाई एक चीज याद रखना हमेशा, मैंने आपको एक वर्ड बताया था वाइल्ड। वाइल्ड का मतलब होता है ओरिजिनल, ठीक है ना, ओरिजिनल, जो सबसे पहले कोई जीन कैसी मिल रही थी वो होता है वाइल्ड, ओरिजिनल। नॉर्मली अगर वाइल्ड चीजों की मैं बात करूं तो वाइल्ड हमेशा हमें मिलता है होमोजाइगस डोमिनेंट फॉर्म में, नॉर्मली, ठीक है ना, मैं बता रहा हूँ होमोजाइगस डोमिनेंट फॉर्म में। कोई भी वाइल्ड है वो हमेशा मुझे कौन सी फॉर्म में मिलेगा सबसे पहले, होमोजाइगस डोमिनेंट में। अब अगर इसके अंदर म्यूटेशन हो जाए, क्या हो जाए, म्यूटेशन, मैं आपको बता दूं जैसे वाइल्ड एक टर्म है, ऐसे ही ना म्यूटेंट भी एक टर्म होती है, म्यूटेंट भी ऐसे ही एक टर्म होती है, और म्यूटेंट नॉर्मली हम रिसेसिव के लिए यूज करते हैं, ये बात भी आप लोगों ने याद रखनी है। म्यूटेंट वर्ड हम रिसेसिव के लिए यूज करते हैं और वाइल्ड वर्ड हम डोमिनेंट के लिए यूज करते हैं। अब मान के चलो इसमें आ गया म्यूटेशन, तो म्यूटेशन से अगेन वही तीन केस होंगे, या तो इसके एक्सप्रेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, या फिर इसके एक्सप्रेशन पे पूरा फर्क पड़ जाएगा, या फिर इसका एक्सप्रेशन इनकम्प्लीट होगा। क्या होगा, इनकम्प्लीट एक्सप्रेशन। और एक्सप्रेशन की टर्म्स में बात क्यों कर रहा हूं, इसके लिए भी आप उस वीडियो को देख लेना, कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस की, ठीक है ना। हाँ जी, अगर इसके एक्सप्रेशन में कोई भी फर्क नहीं पड़ा, ठीक है ना, होमोजाइगस मतलब इस वाइल्ड या फिर इस ओरिजिनल या फिर इस होमोजाइगस या फिर आपका जो हाइट जो आप बोल रहे हो उसके म्यूटेशन के बाद अगर इसके एक्सप्रेशन पे, यहाँ पर ई का मतलब है एक्सप्रेशन, अगर इसके एक्सप्रेशन पे कोई भी चेंज नहीं आया, मतलब उसने फिर से हंड्रेड परसेंट एंजाइम बनाए, फिर से हंड्रेड परसेंट फंक्शनल एंजाइम बनाए, फिर से उसने कंप्लीट एंजाइम बनाए, तब तो ये डोमिनेंट की तरह ही बिहेव करेगा। अब भी ये किसी की तरह बिहेव करेगा, डोमिनेंट की तरह, और कंप्लीट कैरेक्टर शो होगा, कोई मिक्सिंग देखने को नहीं मिलेगी, कोई भी क्या नहीं देखने को मिलेगी, मिक्सिंग देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। और अगर इसके एक्सप्रेशन में पूरा फर्क पड़ गया, हंड्रेड परसेंट फर्क पड़ गया, मतलब एंजाइम नहीं बन रहा है, एक्सप्रेशन नहीं हो रहा है, ठीक है ना, तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, रिसेसिव की तरह बिहेव करेगा। और इसीलिए रिसेसिव को हम क्या बोलते हैं, म्यूटेंट बोलते हैं, ठीक है ना। ये एक्स्ट्रा ज्ञान है, अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए मैंने लिया है।
फालतू क्वेश्चन नहीं लेता मैं, ठीक है ना, जेन्युइन क्वेश्चन लेता हूं मैं। और अगर इसका एक्सप्रेशन इनकम्प्लीट रहा, इसका एक्सप्रेशन क्या रहा, इनकम्प्लीट रहा, इनकम्प्लीट रहा, तब जाकर के हमें मिक्सिंग देखने को मिलेगी, तब जाकर के हमें ब्लेंडिंग देखने को मिलेगी, तब जाकर के हमें इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखने को मिलेगा, ठीक है ना, तब जाकर के हमें इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखने को मिलेगा और तब जाकर के हमें मिड वाली हाइट देखने को मिलेगी, समझ गए। तो ये बस आपको ये रिवाइज कराना था और बस खत्म हो गया ये। और क्या जानना है आपको, बस आपने यहाँ से इस क्वेश्चन से एक्स्ट्रा ये सीख लिया कि वाइल्ड क्या होता है और म्यूटेंट क्या होता है, ठीक है ना। मिलते हैं आप लोगों से लाइव स्ट्रीम में, और उससे पहले मैं और भी लेक्चर्स पोस्ट करूंगा, ठीक है ना। तो वीडियो को सपोर्ट करते रहें, ठीक है। खत्म करते हैं इस LECTURE को यहीं पे। कोई भी और डाउट बच जाता है तो आप कमेंट में डालिएगा, मैं डेफिनेटली इसी तरह से आपके डाउट्स को लूंगा और नेक्स्ट वीडियो में जरूर सॉल्व करूंगा, ठीक है ना, अगर वो जेन्युइन डाउट हुआ तो ही, ठीक है। खत्म करते हैं।